नमस्कार दोस्तों, पाथफाइंडर में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Dr Mahipal Singh Rathore और आज इस लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा कि जो इंग्लिश कैलेंडर हम इस्तेमाल करते हैं, जिसको भारत में हम इंग्लिश कैलेंडर कहते हैं, actually it is called Gregorian calendar, इसमें 11 दिनों को माइनस क्यों किया गया था सन 1752 में, इसके पीछे की कहानी क्या है ये हम जानेंगे। मैंने अपने एक वीडियो के अंदर एक बार ये फैक्ट बताया था, तो कई स्टूडेंट्स ने कहा कि इस पर एक वीडियो बनाया जाए, तो आज फाइनली मैं इस पर ये वीडियो बना रहा हूँ। अगर आप मेरे Unacademy के लेक्चर्स की अपडेट्स चाहते हैं तो मुझे इस आईडी पर वहाँ फॉलो कर सकते हैं और अन्य सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर मैं MAHIPAL RATHORE हैंडल पर उपलब्ध हूँ। आपको इस लेक्चर का पीडीएफ डाउनलोड करना है तो pathfinder underscore UPSC Telegram को आप ज्वाइन कर सकते हैं। Unacademy Subscription पर इस वक्त एक फाइव इन वन ऑफर चालू है, जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा लेक्चर के अंत में। देखिए, इस वक्त जो हम कैलेंडर इस्तेमाल करते हैं उसे हम कहते हैं Gregorian calendar, क्योंकि इसकी नींव रखी थी पोप ग्रेगरी द थर्टींथ ने 1582 में, सन 1582 एडी में। लेकिन उसके पहले जो कैलेंडर इस्तेमाल किया जाता था उसको कहा जाता था Julian calendar, और Julian calendar से पहले इस्तेमाल होता था रोमन कैलेंडर। अब आपको ये मालूम होना चाहिए कि रोमन एम्पायर बहुत लंबे समय से एग्जिस्ट कर रहा है। रोमन एम्पायर के अगर हम डिफरेंट फॉर्म्स, डिफरेंट प्रारूप सबको एक साथ मान भी लो तो 700 बीसी से लगभग 1453 एडी तक रोमन एम्पायर चला था। तो ये बहुत लंबा टाइम पीरियड है, ऑलमोस्ट 2000 साल। इसीलिए कहते हैं कि Rome was not built in a day. तो रोमन्स जिस कैलेंडर का इस्तेमाल करते थे वो कहलाता था रोमन कैलेंडर, लेकिन उसमें समय के साथ कुछ बदलाव की आवश्यकता थी और वो बदलाव किया गया जूलियस सीजर के द्वारा। जूलियस सीजर ने रोम को एक रिपब्लिक से एम्पायर में कन्वर्ट कर दिया था and he became the Roman emperor. और इसने एक नया कैलेंडर भी लॉन्च किया जिसको हम कहते हैं Julian calendar. इसको 45 बीसी में लॉन्च किया गया था और लगभग 1600 साल तक ये कैलेंडर अनावरत चलता है। इनफैक्ट दुनिया के कई देशों ने इसको लगभग 2000 साल तक इस्तेमाल किया है। 1920s तक जाकर कई देशों ने इस Julian calendar को बदला है। लेकिन इस बदलाव की शुरुआत हो जाती है 1582 से। अब जूलियन से Gregorian calendar में स्विच करने की आवश्यकता क्यों पड़ी? इसके पीछे सबसे बड़ा रीजन यह है कि देखो, धरती जब सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाती है तो वो एग्जैक्टली 365 डेज में नहीं होता और ना ही वो 366 डेज में होता है। तो जब लीप ईयर होता है तब 366 दिन होते हैं, जब आम साल होता है मतलब बाकी के 3 साल जो होते हैं उनमें 365 दिन होते हैं। लेकिन ये दोनों ही धरती के रेवोल्यूशन के सही टाइम पीरियड को डिनोट नहीं करते। जो असल वैल्यू है वो 365.25 के आसपास है, यानी कि एक चौथाई दिन हर साल एक्स्ट्रा जुड़ता है और इसकी वैल्यू जो है इसी को लेकर सारी ये प्रॉब्लम कैलेंडर के अंदर आती है, क्योंकि अब आप एक चौथाई दिन कैलेंडर में ऐड नहीं कर सकते ना, वन फोर्थ डे कैसे करोगे? इसीलिए हम 4 साल में एक बार वो लीप डे ऐड कर देते हैं फरवरी के अंदर। तो Julian calendar में भी वो चीज होती थी कि लीप डे ऐड होता था 4 साल के अंदर, लेकिन वो ओवर करेक्शन था, क्योंकि वहां पर क्या होता था, जो एवरेज ईयर है उसमें फिर 365.24219 डेज हो जाते थे, जो थोड़ा सा ओवर करेक्टेड है। Gregorian calendar के अंदर जो ये कैलकुलेशन है ये थोड़ी सी और एक्यूरेट करी गई थी। ग्रेगोरियन में भी लीप ईयर ऐड करने की जरूरत है, लेकिन जूलियन से कम करने पड़ते हैं। सबसे बड़ा बदलाव यही है कि Gregorian calendar में नंबर ऑफ लीप ईयर्स जो चाहिए वो थोड़े से कम चाहिए होते हैं। वो कैसे, मैं आपको बताता हूं।
अब देखो 1570 साल जब आता है तब तक ये जो छोटा छोटा डिफरेंस है ना, अब आप सोचोगे 0.24 से क्या ही फर्क पड़ता है, लेकिन जब तक 1600 साल हो जाते हैं तब तक ये डिफरेंस काफी एडअप हो गए थे। अब जो कैलेंडर उस समय इस्तेमाल होता था वो एक्चुअल सोलर ईयर के साथ 10 दिन आगे पीछे हो गया था। तो जो घटना मान लो 14 जनवरी को होनी चाहिए, भाई मकर संक्रांत अगर 14 जनवरी को आना चाहिए था तो वो 14 जनवरी को ना आके 24-25 जनवरी के आसपास आ रहा था, ओवर करेक्शन हो रहा था। समझ रहे हो आप बात को? तो जो भी मौसम के अनुसार तय डेट्स होती हैं वो थोड़ी सी आगे पीछे होनी शुरू हो गई थी बाय फिफ्टीन सेवेंटीज। तो Julian Calendar की जो ये प्रॉब्लम थी इसको कई लोगों ने करेक्ट करने की कोशिश करी, क्योंकि वो देख रहे थे कि कैसे वर्नल इक्विनॉक्स, विंटर सॉल्स्टिस की जो डेट्स हैं वो धीरे-धीरे शिफ्ट हो रही हैं और इसके कारण जो महीने और मौसम है उनका जो तालमेल है वो बिगड़ता जा रहा है। तो इस एरर को करेक्ट करने के लिए ये तय किया गया कि कुछ दिनों को हटाना पड़ेगा, क्योंकि ओवर करेक्शन हो रहा था ना, तो कुछ दिन आगे जुड़ रहे थे। तो ये जो 10-12 दिन ऐड हो गए थे इनको हटाने की जरूरत थी ताकि कैलेंडर को रीसेट किया जा सके, और यही रीसेट Gregorian calendar के माध्यम से किया गया। इस कैलेंडर का नाम रखा गया था पोप ग्रेगरी द थर्टींथ के पीछे। अब पोप ने खुद ने बैठकर ये कैलेंडर नहीं बनाया था, उस समय कई लोगों ने इसकी कैलकुलेशन करी थी, लेकिन पोप के द्वारा ये एडिक्ट जारी किया गया था, यानी कि पोप ने अपनी तरफ से एक ऑर्डर जारी किया था कि जनाब पूरे यूरोप को ये कह रहे हैं कि प्लीज अपने अपने कैलेंडर्स को रीसेट कर लो, ये मैं कह रहा हूं, आपका जो धार्मिक गुरु हूं पोप, वो कह रहा है आपको, इसीलिए आप कैलेंडर को रीसेट कर लीजिए। तो Gregorian calendar की शुरुआत होती है 1582 में और इसने Julian Calendar को रिप्लेस कर दिया। लेकिन ये काम ऑन पेपर जितना कहना आसान है उतना ही करना मुश्किल था। तो ये जो पेपल बुल इन्होंने इशू किया था, पेपल बुल इनका फरमान होता है, ये 1582 में इन्होंने जारी किया और ये कहा कि 10 दिन को हटा दिया जाए, 10 दिन स्किप कर दिए जाएं और नया कैलेंडर सिस्टम आ जाए, जिसको मैं कन्वीनियंटली अपने नाम के पीछे Gregorian calendar नाम रख देता हूं। तो ये फैसला लिया गया था 4 अक्टूबर को। तो इन्होंने कहा कि 4 अक्टूबर के बाद अब तारीख आएगी सीधी 15 अक्टूबर। ये बात है 1582 की। लेकिन पोप के द्वारा जारी किया गया ये ऑर्डर केवल इटली, पोलैंड, पोर्चुगल, स्पेन और फ्रांस के कुछ हिस्सों ने माना। बेसिकली जो वेस्टर्न चर्च में बिलीव करते थे, जो रोम में, रोम में जो चर्च है that is often called as the western church, क्योंकि चर्च के अंदर डिवीजन आ गया था। ये जो ईस्टर्न कंट्रीज है ना, ये वाले, ये रशिया, ये सब ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स चर्च को फॉलो करते थे, जो ग्रीस और रशिया जैसे देश हैं। तो ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स चर्च अलग हो गया था इलेवेंथ सेंचुरी में, और ये वेस्टर्न चर्च जो है, जिसको रोम का चर्च हम आज कहते हैं, वेटिकन सिटी, ये अलग हो गया था। तो इनको फॉलो करने वाले जो देश थे बेसिकली वेस्टर्न यूरोप, इन्होंने ये चेंज कर लिया। इंग्लैंड का चर्च ऑफ इंग्लैंड अलग हो चुका था, उसने इसको मानने से इनकार कर दिया कई समय तक, काफी समय तक। तो ये वाले देश जो पोप के ऑर्डर को मान गए थे, इन्होंने तो 10 दिन स्किप करके अपना कैलेंडर सही कर लिया। लेकिन कई देश ऐसे थे जो या तो पोप की अथॉरिटी में बिलीव नहीं करते थे या फिर वो चर्च ही अलग हो चुका था उनका, उन्होंने पोप की इस आदेश को नहीं माना। लेकिन अल्टीमेटली उन्हें भी पता था कि देखो सही तो कह रहे हैं, तो ये Gregorian calendar पे कभी ना कभी आना पड़ेगा। तो धीरे धीरे सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी में कई कई देश आते रहते हैं। सबसे बड़ा बदलाव आता है 1752 में, जब इंग्लैंड और पूरा ब्रिटिश एम्पायर इस नए कैलेंडर को अडॉप्ट करता है। और कई देश जैसे कि रशिया, ग्रीस, टर्की, बेसिकली जहां ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन क्रिश्चियनिज्म फॉलो किया जाता है, वहां पर तो ये बदलाव ट्वेंटियथ सेंचुरी में जाकर हुआ था। एज लेट एज 1920 तक इनमें से कई देश Julian calendar का इस्तेमाल कर रहे थे, इसलिए इनको तेरह दिन हटाने पड़े। और इंग्लैंड ने सत्रह सौ बावन में ये चेंज किया था, तो इनको ग्यारह दिन स्किप करने पड़े थे। यहां पर आप देशों की लिस्ट, किस साल उन्होंने ये स्विच किया और कितने दिन उन्होंने हटाने पड़े, इसके बारे में आप देख सकते हैं। सबसे बड़ा है 1752 में, क्योंकि यूके के अधीन यूएस भी था उस समय, तो यूएस, कनाडा, यूके, बेसिकली पूरा ब्रिटिश एम्पायर, इसने 11 दिन स्किप किए। और ये इवेंट इतिहास में काफी दर्ज किया जाता है कि 11 दिन कैलेंडर में से गायब हो गए। तो ऐसा नहीं है कि 11 दिन गायब हो गए, लोगों की 11 साल जिंदगी के छोटे हो गए, ऐसा कुछ नहीं है, बस कैलेंडर को थोड़ा सा रीसेट कर दिया गया था। और आप देख सकते हो कि ग्रीस 1923 तक इसे फॉलो कर रहा था और टर्की ने तो 1926 में जाकर ये चेंज किया था, जब मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क की सरकार आती है उन्होंने जाकर ये चेंज किया। क्या ये सिस्टम आज भी काम करता है? जी हाँ, बिल्कुल, आज भी हम Gregorian calendar फॉलो करते हैं। भारत में भी जो स्कूल में, ऑफिसेस में फॉलो किया जाता है वो Gregorian calendar है, लेकिन सरकारी ऑफिसेस जो हैं वो शक कैलेंडर को फॉलो करते हैं। तो शक कैलेंडर को हमारे राष्ट्रीय कैलेंडर के रूप में अपनाया गया था। लेकिन ये बात मैं बिल्कुल सही से बता रहा हूं आपको, प्रैक्टिकली जो तारीखें फॉलो होती है वो Gregorian calendar की होती है। लेकिन अगर कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन वगैरह जारी होता है, जैसे आप यूपीएससी नोटिफिकेशन में भी देखिएगा कभी, जो लास्ट पेज है उस पर नीचे शक कैलेंडर में भी डेट लिखी रहती है। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि शक कैलेंडर Gregorian calendar से कितने साल आगे या कितने साल पीछे चलता है? ये आप लोगों को मुझे बताना है कमेंट सेक्शन में। अब Gregorian calendar के अंदर ये रीसेट तो कर दिया, ठीक है, कि इन्होंने कुछ दिनों को हटा दिया, लेकिन क्या यहां पर लीप ईयर वाली प्रॉब्लम सॉल्व हो गई? क्या यहां पर वो 365.25 की वैल्यू सही बैठ गई? नहीं, ये भी परफेक्ट नहीं है। Gregorian calendar जो आज हम इस्तेमाल करते हैं इसमें भी लीप ईयर का प्रावधान है, लेकिन Julian calendar से कम लीप ईयर यहां पर डालने पड़ते हैं। तो देखो यहां पर ग्रेगोरियन में अभी क्या होता है कि जो भी चार साल छोड़कर साल आता है उसमें लीप डे हम डालते हैं और उसको हम कहते हैं लीप ईयर। तो जो भी फोर के मल्टीपल्स हैं वो लीप ईयर हो जाते हैं। लेकिन एक बात बहुत अच्छे से याद रखना कि जो भी साल 400 से डिविजिबल नहीं है उसमें लीप ईयर नहीं होगा। इसका मतलब यह है कि 1900, 1800 इन सालों में लीप ईयर नहीं आएगा, लेकिन सन 1600 में लीप ईयर था क्योंकि ये 400 से डिविजिबल है, और सन 2000 में भी लीप ईयर था क्योंकि ये भी 400 से डिविजिबल है। ऑलराइट, तो ये जो 1600, 2000, 2400 ये वाले साल आएंगे जो 400 के मल्टीपल्स में है, इनमें लीप ईयर आएगा, लेकिन इन वाले सालों में लीप ईयर नहीं है, इसीलिए थोड़ा सा यहां पर लीप ईयर की जरूरत कम पड़ रही है। इस बदलाव के कारण अब जो साल की एवरेज लेंथ है वो हो चुकी है 365.25 2425, क्योंकि देखो हर चार साल में वो जो लीप ईयर आता है उसके कारण वो एक साल ऐड हो जाता है, तो वो इसीलिए एक साल ये डिवाइड होकर 2425 की वैल्यू देता है। जूलियन में ये क्या था, 24219 था। तो वैल्यू में कोई बहुत बड़ा बदलाव नहीं है, आपको अभी देखकर इतना बड़ा बदलाव नहीं लगेगा, लेकिन क्या होता है कि हजार पंद्रह सौ सालों में ये बदलाव एक्स्ट्रा डेज ऐड कर देता है कैलेंडर में, तो वो आउट ऑफ सिंक हो जाता है कैलेंडर। तो अभी जब तक के लिए हमें कोई और सिस्टम नहीं मिलता तो इसी को फॉलो करे जा रहे हैं। अब ये कैलेंडर ले तो आए थे लेकिन इसको अपनाया नहीं था कई देशों ने सही से, तो इसको लेकर काफी डिस्क्रिपेंसीज हुई थी, क्योंकि कई देश इसको फॉलो करने लगे, उनमें तारीखें अलग हो गई, जो फॉलो नहीं करते थे, जो जूलियन को फॉलो कर रहे थे वहां पर इवेंट्स में, अ, 10 दिन का 12 दिन का फर्क आना शुरू हो गया था। तो ये प्रॉब्लम जो है ये 16 टू 19 सेंचुरी के बीच में कई देशों के बीच में रही थी। और कई देश जो Julian calendar को फॉलो कर रहे थे ट्वेंटिएथ सेंचुरी तक, जैसे कि ग्रीस, तो वहां पर 1700, 1800, 1900 ये सब लीप ईयर थे, लेकिन जिन देशों ने Gregorian calendar को अपना लिया था वहां पर ये लीप ईयर नहीं थे। अब जो इवेंट इतिहास में दर्ज है वो है ब्रिटेन का इस कैलेंडर में शिफ्ट करना। तो ब्रिटेन ने एक कानून लाकर, बाकायदा एक एक्ट लाकर कैलेंडर अपना बदला था। इस कानून का नाम था कैलेंडर न्यू स्टाइल एक्ट 1750। इसमें यह तय किया फाइनली ब्रिटिश एम्पायर के कर्ता धर्ताओं ने कि देखो टाइम आ गया है कि फ्रांस, इटली, इन सब देशों की तरह हम भी अपना कैलेंडर सही से इन लाइन कर लें, Gregorian calendar में शिफ्ट कर जाएं, क्योंकि पोप ग्रेगरी को चाहे हम नहीं मानते हो, हम चर्च ऑफ इंग्लैंड में मानते हैं, लेकिन वो लोग सही हैं, it is time to change the calendar. लेकिन ये इंट्रोडक्शन इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं था। इस बदलाव को करने में एक समस्या और थी। 1751 Julian calendar का साल था और 1752 इनको करना था Gregorian calendar में। तो 1751 को इन्हें कट शॉर्ट भी करना था, क्योंकि Gregorian calendar में नया साल जो है वो हो जाता है 1 जनवरी को और यहां पर साल खत्म हो जाता है 25 मार्च को। तो बेसिकली अप्रैल की जो शुरुआत होती है वो Julian calendar में नया साल होता था, इसीलिए वो 1 अप्रैल को मनाते थे एज अ न्यू ईयर। और वो ट्रेडिशन खत्म करने के लिए ही बाद में ये बना दिया गया कि जो 1 अप्रैल को नया साल मनाता है उसको फूल कहते थे, वहीं से वो अप्रैल फूल्स का ट्रेडिशन शुरू हुआ है। ठीक है, तो जो लोग अभी भी पुराने कैलेंडर को मानते थे उनको कहा जाता था कि ये लोग अप्रैल्स फूल हैं और बाकी की दुनिया पूरी 1 जनवरी को नया साल मना रही है। तो ये जो 1751 का साल था इसको एक तो छोटा किया गया, 282 डेज का कर दिया गया, और 1752 को शुरू किया गया 1 जनवरी से। तो इस पहली प्रॉब्लम को सॉल्व करने के बाद दूसरी प्रॉब्लम ये थी कि अब Gregorian calendar पर आने के बावजूद 10 दिन की डिस्क्रिपेंसी थी, 11 दिन की डिस्क्रिपेंसी हो चुकी थी। 10 दिन तो थी 1582 में, अब 11 दिन हो चुके थे। तो इन 11 दिनों को करेक्ट करने के लिए ये डिसाइड किया गया कि 2 सितंबर 1752 के बाद सीधी 14 सितंबर तारीख आएगी। तो ये 11 दिन बीच में कैंसिल, 3 से 13 सितंबर की डेट्स गायब हो गई। 2 सितंबर को अगर आप रात को सोए थे तो आप सुबह उठेंगे तो 14 सितंबर की डेट थी इंग्लैंड में। बहुत ही विचित्र दिन था वो, और इसको लेकर इंग्लैंड के लोग उस वक्त खुश नहीं थे।
इसको लेकर लोगों ने कई बार विरोध भी किया, सड़कों पर भी उतरे और इंग्लिश कैलेंडर राइट्स हुए थे, दंगे हो गए थे शहरों में। उन्होंने कहा हमें हमारे 11 दिन वापस दो। लेकिन अब कई अकाउंट्स में ये भी कहने को मिलता है कि ये जो राइट्स और प्रोटेस्ट की खबरें हैं ये सब फेक न्यूज़ थी उस समय की, अखबार वगैरह में ऐसी सटायर में छापी गई थी। सटायर समझते हो ना, मजाक के अंदर जो चीज़ लिखी जाती है, कोई सोशल कमेंट्री होती है, तो उसके तरह से ये लिखे गए थे कैलेंडर राइट्स। और ये केवल एक अर्बन मिथ है। कई हिस्टोरियंस आज ये मानते हैं कि ऐसा नहीं है कि कैलेंडर के 11 दिनों को लेकर लोग उन्हें एक्चुअली में दंगा किया था सड़कों पर, शायद ऐसा नहीं हुआ था। मुझे नहीं पता कि सच क्या है, दोनों हिस्टोरिकल अकाउंट्स मैंने आपको बता दी है, आप तय करो कि क्या 11 दिन कम होने पर लोग दंगे करेंगे या नहीं। अब मान लो आज 2021 में अगर कोई Julian calendar को फॉलो करता है तो Julian calendar अब 13 दिन पीछे हो चुका है ग्रेगोरियन से। तो 1752 में 11 दिन था, अब अगर कोई Julian calendar से ग्रेगोरियन पर शिफ्ट करेगा तो उसको 13 दिन का करेक्शन करना पड़ेगा और ये गैप और इंक्रीज हो जाएगा, 14 दिन का हो जाएगा बाय द ईयर 2100। तो Julian calendar को अभी भी कुछ ऑर्थोडॉक्स चर्च के मेंबर्स फॉलो करते हैं। जैसे देखो हमारे यहाँ पर जो हमारा हिंदू कैलेंडर है वो अलग है, विक्रम संवत का इस्तेमाल होता है भारत में। वैसे ही ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स चर्च जो है क्रिश्चियनिटी में, वो कई जगह अभी भी Julian calendar का इस्तेमाल करता है। लेकिन अब आम लोग जो हैं वो तो ग्रेगोरियन को ही यूज करते हैं, ज्यादातर सरकारें भी Gregorian calendar को यूज करती हैं। तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you very much for watching this. इस टेलीग्राम चैनल से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और अगर आप यूपीएससी 2022 और 23 की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy के माध्यम से आप अपनी तैयारी को अंजाम दे सकते हैं। इस वक्त एक स्पेशल ऑफर चल रहा है जिसके तहत आपको 5 स्पेशल चीजें मिलेंगी। पहला, एक्सटेंडेड वैलिडिटी फॉर 3 मंथ्स। दूसरा, प्रिंटेड मटीरियल, किताबें आपको फ्री में अवेलेबल होंगी। तीसरा, आपको ईएमआई ऑप्शन मिलेगा जिसके तहत आपको एक साथ पेमेंट करने की जरूरत नहीं है। चौथा, अगर आप MAHIPAL कोड यूज करते हैं तो आपको 10% डिस्काउंट इस कोर्स पर, सभी कोर्स पर प्राप्त हो जाएगा, चाहे वो प्लस हो या फिर आइकॉनिक। और पांचवा, अभी हमारा जो जीएस प्लस ऑप्शनल का जो कंबाइंड कोर्स है उस पर 25% डिस्काउंट अवेलेबल है टिल 26 मई। तो इसके तहत जो ये वाली प्राइस है 1 ईयर कोर्स की, जिसमें जीएस ऑप्शनल सब कुछ शामिल है, इसको आप अवेल कर सकते हैं और 10% डिस्काउंट आपको मिल जाएगा अगर आप MAHIPAL कोड यूज करते हैं तो। एक नया बैच बन रहा है Plus Course स्टूडेंट्स के लिए, इसको अगर आप ज्वाइन करते हैं तो आपको personal one on one mentoring मिलेगी by top educators of Unacademy. तो ये एक स्पेशल कोर्स है, इसको आपको ज्वाइन करने के लिए नीचे दिए गए लिंक में क्लिक करना है। तो इस प्रकार का नीचे एक लिंक होगा, उस पर आप क्लिक कर सकते हैं। हमारी 3 फ्री टेस्ट सीरीज हैं, तीनों को आप ज्वाइन कीजिए, अपने स्कोर को बढ़ाइए प्रीलिम्स में। Use the code MAHIPAL to enrol. अभी मेरा एक Plus Course चल रहा है, रात को 8 बजे आर्ट एंड कल्चर की क्लास होती है, आप चाहें तो उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसका भी लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। अगर आप एसएससी, बैंक, रेलवेज एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो इन सभी के लिए कोर्सेज अवेलेबल हैं। Please go and check them out at Unacademy dot com. हर रविवार को कॉम्बैट होता है जिसमें आप देश के दूसरे एस्पिरेंट्स के मुकाबले अपनी रैंक को टेस्ट कर सकते हैं, जांच कर सकते हैं और स्कॉलरशिप जीतने का भी यहाँ पर सुनहरा अवसर है। To enrol in combat use this code और ये फ्री ऑफ कॉस्ट है और आपको scholarships भी मिलेंगी यहाँ पर। Thank you very much for watching this, have a great day.